मुझे लगता है कि देश और विश्व की सबसे बड़ी पुलिस की प्रिक्षा है जिसको सकुसर संपन कराने में हम लोग सफल हुए हैं और जैसा कि सरकार का संकल्प है यह कोई भी भरती सुचिता पून तरीके से हो और सिर्फ विधावी छात्र ही है स्वस्त प्रतिसपरधा के बाद विभिन नौक्रियों में लिये जाएं जिससे की जनता की सेवा अधिक से अधिक की जा सके है आपने खुद कल देखा होगा कि कितना बड़ा कारिकरम कितना इंवेस्टमेंट विभिन देश और विदेश के कमपणियों द्वारा उतर प्रदेश में किया गया इसके पीछे सरकार की जो पॉलिसी है तथा बहतर कानून विवस्था का जो एक मॉडल दिया गया है उसके तहत ही कारवाई हो रही है उसी करम में ये बच्चे जो की एक ट्रांस्पेरेंट भरती प्रक्रिया के तहत आ रहे हैं जनता की समाज की विभाग की और देश की सेवा अगले 40 साल तक करेंगे अभी की भरती साथ हजार से कुछ उपर की है और आने वाले एक वर्स में हम कुल एक लाख लोग विभाग में लेंगे जिससे की लगबग साथ हजार ये और आने आगे चालीस हजार और भी भरती जब होगी तो अगर ट्रेनिंग हम पूरा कर लें तो अगले डेड़ से दो वर्स के वीतर एक लाख से अधिक मेधावी कॉंस्टेबलरी हमारे पास अवलेबिल होगी जो लंबे समय तक परदेश की शेवा करेगी और एक अंतर विभागी समन्वे के साथ बहतर प्यवस्था का परिणाम है कि भरती का एक अपने आप में तो प्रदेश का मॉडल भी आजदेश के शामने है और सभी लोग संतुष्ठ हैं और एक टीम वर्क का पतिफल है कि इस तरह से ते परिणाम आ रहे हैं हुआ हुआ हुआ